पाली में तेज टाइल्स से भरा तेज रफ्तार ट्रेलर असंतुलित होकर हाईवे पर पलट गया। हादसे में केबिन में दबने से खलासी की मौत हो गई, वहीं ड्राइवर घायल हो गया। गुरुवार को पोस्टमार्टम के बाद पुलिस ने शव परिजनों को सौंपने की कार्यवाही की। सदर थाना अधिकारी अनिल कुमार ने बताया कि हादसा बुधवार रात करीब 9 बजे हाईवे पर खेतावास गांव के पास हुआ। गुजरात टाइल्स लेकर जयपुर की तरफ जा रहा ट्रेलर हाईवे पर खेतावास गांव के निकट असंतुलित होकर पलट गया। हादसे में ट्रेलर के नीचे दबने से टोंक जिले के आकोडिया गांव निवासी 22 साल के दिलखुश पुत्र रामेश्वर मीणा की मौत हो गई। वहीं ड्राइवर चोटिल हो गया। काफी मशक्कत के बाद मृतक का शव केबिन से बाहर निकाला गया और क्षतिग्रस्त वाहन को सड़क किनारे करवा यातायात सुचारू किया। हादसे में ट्रेलर से भरी टाइल्स मौके पर बिखर गई और ट्रेलर भी बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया। पाली से संवाददाता ईश्वर राज दमामी मांडा की रिपोर्ट।